JK Civil Services में बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों आपका। आज हम डिस्कस करेंगे टर्मोलॉजी को। जैसा कि मैंने आपको सिलेबस डिस्कशन में बताया है कि हमें जब आगे सिलेबस या जितनी भी सारी चीज़ें आपके सिलेबस में दी है उसको अगर अच्छे से समझना है तो हमें कुछ टर्मोलॉजी है, कुछ वर्ड ऐसे हैं जिनको पहले ही समझना पड़ेगा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, आप ऐसा नहीं समझना कि ये सिलेबस के अंदर नहीं है। बच्चा जो सिलेबस आपका है उसमें सेंट्रल टेंडेंसी है, डिस्पर्शन है, इसको समझने के लिए टर्मोलॉजी की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। इसलिए वहाँ आपको दिक्कत ना आए, इसलिए मैं एक साथ आपको टर्मोलॉजी यहाँ पर पढ़ाने वाला हूँ और काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा, ये भी आपको मज़ा आएगा। तो टर्मोलॉजी में बच्चा आज हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे, टर्मोलॉजी में सबसे पहले मैं यहाँ पर डिस्कस करवाने वाला हूँ, आप समझिए सबसे पहले जो वर्ड है वो है वेरिएबल। ठीक है, वेरिएबल जिसको हिंदी में हम चर बोल देते हैं, कि वेरिएबल का मतलब क्या होता है। वेरिएबल का मतलब होता है बच्चा कोई भी क्वांटिटेटिव मेजरमेंट ऑफ डाटा। अगर कोई डाटा है उसको अगर हम नंबर फॉर्म में एज्यूम कर रहे हैं किसी लिमिट के अंदर या मेजर कर रहे हैं तो उसको हम बोल देते हैं वेरिएबल। मतलब क्या हो गया, क्वांटिटेटिव फिनोमिना ऑफ या quantitative, quantitative measurement of data, quantitative measurement of data, quantitative measurement of data, इसको हम बोल देते हैं वेरिएबल। मतलब किसी पर्टिकुलर लिमिट के अंदर जब या किसी रेंज के अंदर जब हम न्यूमेरिकल वैल्यू को एज्यूम करते हैं तो वो जो न्यूमेरिकल वैल्यू है, वो जो क्वांटिटेटिव मेजरमेंट है वो वेरिएबल कहलाता है। फॉर एग्जांपल की मैं बात करूँ कि मैंने लिखा यहाँ पर एज, एज अब हम कहाँ चले गए, जैसे मैंने एज बोला हम नंबर में चले गए, है ना। जैसे थर्टी ईयर्स, अ, एज है या ट्वेंटी ईयर्स एज है या ट्वेंटी फाइव ईयर एज है, हम नंबर में चले गए। तो ये एज क्या हो गया, क्वांटिटेटिव मेजरमेंट हो गया, या उसको हम वेरिएबल्स बोलते हैं। जैसे हम मैंने बोला इनकम, तो इनकम क्या हो गई, इनकम जैसे ही मैंने बोला हम कहाँ चले गए, क्वांटिटी में, मतलब नंबर में चले गए। नंबर मतलब जैसे इनकम टू थाउजेंड हो सकती है, टेन थाउजेंड हो सकती है, ठीक है। जैसे मैंने बोला वेट, वेट वजन भार, ये भी क्वांटिटी में चला गया। जैसे मैंने बोला number of workers in a factory, number of workers in a factory, किसी फैक्ट्री के अंदर मजदूरों की संख्या, किसी फैक्ट्री के अंदर वर्कर्स की, कर्मचारियों की संख्या। अब जैसे नंबर्स की हम पहुंच गए, नंबर्स की हमने बात कर दी तो हम क्वांटिटी के अंदर चले गए, उसको हम वेरिएबल्स बोल देते हैं। और ये जो वेरिएबल्स होते हैं बच्चा दो प्रकार के होते हैं, चीज़ें अच्छे से समझना, ठीक है। ये वेरिएबल्स होते हैं ये टू टाइप्स के होते हैं। वेरिएबल्स जो होते हैं ये टू टाइप्स के होते हैं। एक को बोलते हैं हम डिस्क्रीट वेरिएबल, एक को हम क्या बोलते हैं, डिस्क्रीट वेरिएबल, डिस्क्रीट वेरिएबल, ठीक है। और दूसरा होता है उसको हम बोलते हैं कंटिन्यूअस वेरिएबल, Continuous variable, discrete variable and continuous variables. समझते जाना डिस्क्रीट किसको बोलेंगे और कंटिन्यूअस किसको हम बोलेंगे। तो देखो बच्चा, डिस्क्रीट वेरिएबल्स का मतलब होता है ऐसे वेरिएबल्स या ऐसी क्वांटिटीज़ जिसको हम एग्जैक्ट वैल्यू में दर्शाते हैं, जिसको हम इंटीग्रल वैल्यू में दर्शाते हैं, निश्चित संख्या में दर्शाते हैं। डिस्क्रीट वैल्यू कभी भी दशमलव में नहीं होगी, ये ध्यान रखना। डिस्क्रीट वेरिएबल्स का मतलब हो गया, ए, अ, मतलब क्या होगा, एग्जैक्ट वैल्यू नॉट फ्रैक्शनल, ऐसा हम बोल सकते हैं। डिस्क्रीट का मतलब हो गया एग्जैक्ट वैल्यू, एग्जैक्ट वैल्यू, या इसको हम बोलते हैं इंटीग्रल वैल्यू, इंटीग्रल वैल्यू, निश्चित संख्या, not fractional, not fractional, fractional मतलब क्या हो गया, इसको हम डिस्क्रीट वेरिएबल्स को सिर्फ और सिर्फ एग्जैक्ट वैल्यू में, इंटीग्रल वैल्यू में, निश्चित संख्या में ही दर्शाते हैं, कभी भी दशमलव में नहीं ये होती है। जब हम बात करते हैं कंटिन्यूअस की, तो कंटिन्यूअस जो होता है इसके अंदर ऑल पॉसिबल वैल्यूज आ जाती है। इसके अंदर क्या आ जाती है, all possible values within the range, within the certain या विद इन दी रेंज, एक रेंज के अंदर जितनी भी पॉसिबल वैल्यूज़ है सारी आ जाती है। मतलब यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर एग्जैक्ट वैल्यू मतलब इंटीग्रल वैल्यू भी आ जाएगी, integral as well as fractional, as well as fractional, मतलब जो निश्चित संख्या है वो भी और जो दशमलव में है वो भी, सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती है। ठीक है, अब एग्जाम्पल से आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। डिस्क्रीट हमने बोला वेरिएबल्स, जिस भी, अ, किसी, अ, अ, डाटा को हम क्वांटिटी में या नंबर फॉर्म में दर्शा देते हैं वो हमारा वेरिएबल्स है, जैसे एज, इनकम, वेट और number of workers in a factory. मैंने बोला ये दो टाइप का होता है, टू टाइप्स का होता है, डिस्क्रीट वेरिएबल्स और कंटिन्यूअस वेरिएबल्स। डिस्क्रीट को मैंने बोला कि जो एग्जैक्ट होता है, जो एग्जैक्ट वैल्यू को दर्शाता है, इंटीग्रल वैल्यू को दर्शाता है, निश्चित संख्या को दर्शाता है, वही डिस्क्रीट वेरिएबल होगा, फ्रैक्शनल नहीं होगा। डिस्क्रीट वेरिएबल कभी भी दशमलव में नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल की मैं बात करूं, जैसे number of member in a family, किसी फैमिली के अंदर जो सदस्य हैं उनकी संख्या। अब जैसे मान लो आपकी फैमिली है, आपकी फैमिली में पाँच मेंबर है, तो उसको पाँच निश्चित संख्या है। ऐसा नहीं है कि चार जो है वो एडल्ट है और एक चाइल्ड है, एक बच्चा है, तो इसको हमने साढ़े चार बोल दिया, फोर एंड हाफ बोल दिया, कभी भी नहीं बोलते हैं। अगर छोटा बच्चा भी है तो वो भी एक सर्टेन वैल्यू में काउंट होता है, मतलब पाँच मेंबर है तो पाँच ही बोलेंगे। ठीक है, number of student in a class, second examples, number of students in a class, किसी कक्षा के अंदर विद्यार्थियों की संख्या। मान लो किसी कक्षा के अंदर 100 बच्चे हैं तो 100 एक निश्चित संख्या है, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि अस्सी दशमलव पाँच बच्चे हैं, eighteen point, eighty point five students हैं, कभी भी फ्रैक्शनल में हम नहीं दर्शाते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल लूँ पेटल्स ऑफ ए फ्लावर, मान लो कोई फूल है, है ना, उस फूल की जो पेटल्स होती हैं, जो पत्तियाँ होती हैं, वो भी निश्चित होती है, है ना। मान लो एक गुलाब का फूल है, उसमें आठ पेटल्स हैं, तो किसे निश्चित संख्या आठ है। ऐसा नहीं है कि एक पेटल आधा टूट गया तो उसको हम बोलेंगे कि सेवन एंड हाफ पेटल्स है, नहीं, वो टूट गया वो एक नेचुरल प्रोसेस हम बोल सकते हैं, या हमने हाथ से तोड़ दिया, बट एक्चुअल में उसको हम काउंट क्या करते हैं, सर्टेन वैल्यू में काउंट करते हैं, ठीक है। दूसरा, number of accident in a city, number of accidents in a city, किसी शहर में जो घटनाएँ हैं, एक्सीडेंट हैं, उसकी संख्या। मान लो कि आज पर्टिकुलर डेट के, आज पर्टिकुलर डेट मतलब किसी पर्टिकुलर दिन आ, किसी पर्टिकुलर शहर में क्या हुआ कि एक्सीडेंट्स हुए हैं। मान लो कि उसमें से चार, मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं कि दो बाइक से गिरे, उसमें से एक की डेथ हो गई और एक हॉस्पिटल में एडमिट है, तो क्या हम उसको ऐसा बोलेंगे कि यहाँ पर डेढ़ एक्सीडेंट हुआ है, वन एंड हाफ एक्सीडेंट हुआ है? ऐसा नहीं बोलेंगे, हम उसको पर्टिकुलर यही बोलेंगे कि एक एक्सीडेंट हुआ है शहर के अंदर जिसमें एक की डेथ हो गई और एक हॉस्पिटल के अंदर एडमिट है। तो पर्टिकुलर उस घटना को हम सिंगल सर्टेन वैल्यू में काउंट करते हैं, एक या दो या तीन या चार, कभी भी one and half, two and half इस तरीके से काउंट नहीं करते हैं। तो ये जितने भी एग्जाम्पल्स हमने लिखे हैं ना, ये सारे डिस्क्रीट वेरिएबल्स के अंदर आते हैं। और भी एग्जाम्पल क्या हो सकता है, जैसे मैंने बोला number of petals in a flower, किसी फूल की पत्तियों की संख्या निश्चित होती है, चार हुई, पाँच हुई, छः हुई, सात हुई, कभी भी फ्रैक्शनल में नहीं होगी। Number of workers in a family, यहाँ लिखा हमने number of workers in a factory, किसी कारखाने में कर्मचारियों की संख्या वो भी निश्चित होती है, है ना, कभी भी फ्रैक्शनल या दशमलव में नहीं होती है। तो ये सारे एग्जाम्पल किस में आते हैं, डिस्क्रीट वेरिएबल्स के अंदर आते हैं। कंटिन्यूस वेरिएबल्स, वेरिएबल्स की बात करते हैं, जैसे अब इसको दर्शाना है डिस्क्रीट वेरिएबल्स को हम एक्स, इसको हमने दर्शाया एक्स से डिनोट किया, ठीक है, एक्स से डिनोट किया, तो यहाँ पे पर्टिकुलर्स में जो भी है, जैसे हमने लिखा दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, ये हो सकती है क्या डिस्क्रीट वेरिएबल्स, ठीक है। कंटिन्यूस में सारी पॉसिबल वैल्यूज आ रही है रेंज के अंदर, वो इंटीग्रल भी हो सकती है, फ्रैक्शनल भी हो सकती है, निश्चित संख्या भी हो सकती है और दशमलव भी हो सकती है। यहाँ पर एग्जाम्पल्स में आप क्या लेंगे, यहाँ पर एग्जाम्पल में आप ले सकते हैं वेट, वज़न। क्यों? क्योंकि वेट आपको पता है, वेट जो है 50 केजी भी हो सकता है और वेट जो है 50.5 केजी भी होता है, मतलब निश्चित संख्या भी होती है और फ्रैक्शनल में भी होती है। आपका वजन भी आप करने जाओगे तो आपका वजन जो है 60 के जी भी हो सकता है, 60.7 के जी भी हो सकता है, मतलब integral as well as fractional दोनों हो सकता है। या फिर आप बोल सकते हो, जिसको हम इस तरीके से दर्शाते हैं क्लास के अंदर, कि आपका जो वेट है वो 10 से 20 के अंदर हो सकता है, 20 से 30 के अंदर हो सकता है, 30 से 40 के अंदर हो सकता है। इस तरीके से रेंज में भी हो सकता है कि भाई 10 बच्चे ऐसे हैं जिनका वजन 30 से 40 के बीच में है, ठीक है। इस तरीके से हम दर्शाते हैं, इसको बोलते हैं कंटिन्यूअस क्लास, इसको बोलते हैं डिस्क्रीट क्लास, ठीक है। हाइट के अलावा, वेट के अलावा हमारा हाइट हो सकता है। हाइट जैसे मान लो 5 फीट हो सकती है आपकी, ठीक, या फिर 5 फीट और 10 इंच हो सकती है, 5.10 इंचेस हो सकती है। तो ये फ्रैक्शनल में भी होती है, इंटीग्रल भी होती है। तीसरा मैं बोल सकता हूँ डिस्टेंस, डिस्टेंस आप जाओगे दूरी 10 के किलोमीटर्स भी होती है और 10.7 किलोमीटर्स भी हो सक-, हो सकती है। तो ये इस टाइप के जो वेरिएबल्स है, जैसे वेट हो गया, हाइट हो गया, डिस्टेंस हो गया, ये आते हैं कंटिन्यूअस के अंदर। और इस टाइप के जो एग्जाम्पल्स हैं, है ना, वेरिएबल्स हैं, ये आते हैं डिस्क्रीट के अंदर, ठीक। ये आपको समझने में आगे मदद देंगे। जब यहाँ क्लासेस लिखी हुई रहती है या वेरिएबल्स लिखे रहते हैं, वहाँ पर लिखा होता है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, वहाँ पर मार्क्स लिखे हुए रहते हैं, नंबर मार्क्स मतलब, अ, परिणामों की संख्या लिखी हुई रहती है, वहाँ पर आपको हाइट का वेरिएबल्स लिखा मिलेगा, वेट का वेरिएबल्स लिखा मिलेगा। तो आप समझ जाओगे कि यहाँ कंटिन्यूअस वेरिएबल्स को लिया गया है, यहाँ पर डिस्क्रीट वेरिएबल्स को लिया गया है, ठीक है। तो ये वेरिएबल्स की कहानी आप समझ गए कि वेरिएबल्स होता क्या है, ठीक है बच्चा। नेक्स्ट जो, अ, टर्मोलॉजी है जिसको हम बोलते हैं क्लास लिमिट, क्लास लिमिट या इसी को हम क्लास बाउंड्री से भी जानते हैं, क्लास बाउंड्री भी इसको हम बोल देते हैं, ठीक है, क्लास लिमिट या क्लास बाउंड्री। देखो प्रत-, कोई भी क्लास हुई, उस क्लास के अंदर दो प्रकार की लिमिट आपको देखने को मिलेगी। Each class, each class has two limit, ठीक है। जो भी क्लास होगी हर एक क्लास में आपको क्या मिलेगी, दो लिमिट देखने को मिलती है। एक लिमिट होती है जिसको हम बोलते हैं लोअर लिमिट, जिसको हम बोलते हैं लोअर लिमिट, ठीक। और एक जो लिमिट होती है जिसको हम बोलते हैं अपर लिमिट, अपर लिमिट, ठीक। अब लोअर लिमिट कौन सी होती है, अपर लिमिट कौन सी होती है, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जब भी आगे हम सेंट्रल टेंडेंसी पढ़ेंगे या डिस्पर्शन पढ़ेंगे वहाँ पर इन दोनों का बहुत ही यूज़ होने वाला है। और अभी मैं टर्मोलॉजी करवा रहा हूँ, इसमें भी आप इसका यूज़ देखोगे। देखो अगर मैंने कोई भी यहाँ पर क्लास ली या क्लास इंटरवल लिया, इस क्लास इंटरवल में आप पाओगे, ठीक है, इस क्लास इंटरवल में आप ये पाओगे कि यहाँ पर आप जो क्लासेस देखोगे उसमें लोअर लिमिट कौन सी है, अपर लिमिट कौन सी है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए ये क्लास हमने ली, अब इस क्लास के अंदर आप पाओगे ये क्लास, अब इस क्लास के अंदर आप देखोगे मैंने लिखा यहाँ पर 10 से बीस, मैंने लिखा बीस से तीस, मैंने लिखा तीस से चालीस, ये हमने ले ली यहाँ पर क्लासेस। अब आपको ये पता होना चाहिए इसमें से लोअर लिमिट कौन सी है, अपर लिमिट कौन सी है, लोअर बाउंड्री कौन सी है, अपर बाउंड्री कौन सी है, क्योंकि इनका यूज़ अभी जस्ट आगे वाली टर्मोलॉजी में होने वाला है। अगर मैं ये नहीं बताता कि कौन सी लोअर है कौन सी अपर है तो आगे वाली टर्मोलॉजी को समझना थोड़ा डिफिकल्ट होता। तो जैसे बच्चा ये इस साइड वाली जितनी भी वैल्यूज़ आपको दिख रही है, ये वाली वैल्यूज़, ये सारी की सारी कौन सी है, लोअर लिमिट है। ये सारी कौन सी है, लोअर लिमिट है, ठीक। और ये वाली जो वैल्यूज़ आपको इस तरफ की दिख रही है, ये सारी अपर लिमिट है, ये सारी क्या है, अपर लिमिट है। ये पता होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। जैसे मैंने एक पर्टिकुलर क्लास ली दस से बीस, अभी दस से बीस में आपसे पूछा जाए लोअर लिमिट कौन सी है तो आप बोलोगे दस जो है वो लोअर लिमिट है। अपर लिमिट कौन सी है तो आप बोलोगे अपर लिमिट जो है बीस जो है वो अपर लिमिट है। सेकंड क्लास में आ जाओगे बीस से तीस वाली में, इसमें लोअर लिमिट कौन सी है बीस, अपर लिमिट कौन सी है तीस। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिक बात हो गई। नेक्स्ट जो टर्मोलॉजी की अगर मैं बात करूँ आपको यहाँ पर, तो वो टर्मोलॉजी आपको मिलेगी कौन सी, वो होगा आपको क्लास इंटरवल, जिसको हम बोलते हैं width of class interval, width of class interval, width of class interval, या इसी को बोलते हैं magnitude of class interval, magnitude of class interval, magnitude of class interval, magnitude of class interval, या इसी को भी लेंथ ऑफ क्लास भी बोल देते हैं। कई बार इसको क्या बोल देते हैं, लेंथ ऑफ क्लास। किसी पर्टिकुलर क्लास की लेंथ कितनी है, विड्थ पूछे या लेंथ पूछे, कई प्रकार के तरीके हैं पूछे जाने के, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल या मैग्नीट्यूड ऑफ क्लास इंटरवल या लेंथ ऑफ क्लास इंटरवल, मतलब एक क्लास जो दी है उसके बीच में दूरी कितनी है, सीधी सी बात है, डिस्टेंस कितनी है। तो पहले समझते हैं कि विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल होता क्या है। तो हम कह सकते हैं the difference between, the difference between upper limit, upper limit and lower limit of any class, of any class. अब यहाँ पर मुझे समझाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ रही है, क्योंकि मैंने यहाँ पर बोल दिया है क्या कि upper limit and lower limit के बीच का अंतर क्या कहलाता है, विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल। और अभी जस्ट हमने पढ़ा है कि भाई लोअर लिमिट कौन सी है, अपर लिमिट कौन सी है, इधर वाली अपर लिमिट है, इधर वाली लोअर लिमिट है। तो अभी मैंने डेफिनेशन लिखवाई, अपर लिमिट और लोअर लिमिट के बीच का अंतर जो होता है वो हो विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल कहलाता है। अब जैसे मैं यहाँ बोल दूँ, यहाँ पर हमारे पास क्या है, ये क्लास इंटरवल है, ठीक है, क्लासेस है। जैसे मैंने लिखा दस से बीस, बीस से तीस और तीस से चालीस। अब बच्चा मेरे को एक चीज़ यहाँ पर बता देना ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ मेरे को यहाँ पर बता देना क्या कि ये तो हमने लिख लिया, अब हमें यहाँ पर क्या निकालनी है, विड्थ निकालनी है। तो आप आसानी से निकाल सकते हो। अगर मैं विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल का, विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल का अगर मैं फार्मूला बनाना चाहूँ तो क्या बनेगा, upper limit, upper limit minus lower limit, यही बनेगा। Upper limit minus lower limit, यही फार्मूला बनेगा। तो अब यहाँ पर देखो, पहली क्लास की बात कर रहा हूँ, इस क्लास की बात कर रहा हूँ, इस क्लास की अपर लिमिट क्या है 20, इसी क्लास की लोअर लिमिट क्या है 10। तो विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल क्या आ गया, विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल आ गया 10। ठीक है, इस क्लास का इंटरवल कितना है, इस क्लास के बीच में डिस्टेंस कितना है 10 का। अब यहाँ पर सारी निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप देख लो 10 से 20 फिर 20 से 30, तो यहाँ पर सब में कितना है 10 10 का अंतर आ रहा है। तो अगर हमें विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल निकालना है तो इस तरीके से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर है? आपको पता है ये अपर लिमिट, ये अपर लिमिट है, ये लोअर लिमिट है, दोनों का अंतर निकाल लो तो 10 आ जाएगा। इसका निकालोगे 30 में से 20 जाएगा 10, 40 में से 30 जाएगा तो 10 आएगा। लेकिन यहाँ पर एक थोड़ा सा मैं आपको और आगे ले जाना चाहता हूँ इसके अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर जो है ना बच्चा, हम्म, समझना बात को कि ये जो क्लासेस है, क्लासेस जो है ना टू टाइप की होती है, two type of class interval, two types of class interval. ये जो क्लास इंटरवल है बच्चा दो प्रकार का होता है, या मैं क्लासेस बोल दूँ दो प्रकार की होती है। एक होती है एक्सक्लूसिव क्लास और एक होती है इंक्लूसिव क्लास। इसको समझना बहुत ही ज़रूरी है बच्चा, ठीक है। एक क्या होता है, एक होती है एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव क्लासेस, ये एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन भी आप बोल सकते हो, और एक होता है इंक्लूसिव, इंक्लूसिव, इंक्लूसिव क्लासेस, ठीक है। दो प्रकार की ये क्लासेस होती हैं। देखो एक्सक्लूसिव क्लासेस जो अभी हमने पढ़ी, एक्सक्लूसिव क्लासेस का मतलब होता है upper limit of first class and lower limit of second class are same, ठीक है। क्या होता है, upper limit of first class and lower limit of second class are same, ठीक। एग्जाम्पल से आप समझ जाओगे। और इंक्लूसिव, चलो इसी का एग्जाम्पल समझ लीजिए। एग्जाम्पल आप देखोगे इसका, मैंने बोला ये इस तरीके की क्लासेस होती है क्लास, जैसे 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 10 टू 20, 20 टू 30 और 30 टू 40। अब इस तरीके की क्लासेस में आप पाओगे यहाँ पर कि ये हो गई अपर लिमिट, फर्स्ट क्लास की, ये हो गई लोअर लिमिट सेकेंड क्लास की, भाई ये फर्स्ट क्लास की अपर लिमिट, सेकेंड क्लास की लोअर लिमिट, ये दोनों लिमिट आप पा रहे हो कि ये दोनों क्या है, सेम है, बराबर है। तो इस टाइप की क्लासेस को हम बोलेंगे एक्सक्लूसिव क्लासेस। समझ में आ गई बात? आप देखते से बता दोगे कि ये एक्सक्लूसिव क्लासेस है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अपर लिमिट है पहली क्लास की, लोअर लिमिट है सेकंड क्लास की, दोनों सेम है, बराबर है, सेम है, तो उसको एक्सक्लूसिव बोलेंगे। चाहे यहाँ देख लो upper limit of second class, lower limit of third class, ये दोनों भी सेम है, ये दोनों भी सेम है, मतलब ये कौन सी क्लास है, एक्सक्लूसिव क्लासेस है। आइए इधर आइए, इंक्लूसिव में ये आएगा upper limit of first class and lower limit of second class are different, are different are not same, ऐसा लिख सकते हैं। मतलब यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर जो आपको क्लासेस दिख रही है, जैसे मैंने लिखा यहाँ पर ten to nineteen, twenty two twenty nine, thirty two thirty nine. अब इस तरीके की क्लासेस में आप पाओगे अपर लिमिट जो है फर्स्ट क्लास की, लोअर लिमिट जो है सेकंड क्लास की, वो सेम नहीं है, यहाँ पर अलग-अलग है। ठीक है, यहाँ उन्नीस है और यहाँ बीस आ गया, यहाँ नाइनटीन है, यहाँ पर ट्वेंटी आ गया। मतलब यहाँ पर फर्स्ट क्लास की अपर लिमिट, सेकंड क्लास की लोअर लिमिट दोनों अलग-अलग है, तो उसको हम बोलते हैं इंक्लूसिव क्लासेस। ठीक, अब यहाँ पर एक कहानी निकल कर आती है, क्या बच्चा, कहानी ये निकल के आती है कि इसकी विड्थ क्या है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि विड्थ बताओ, विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल यहाँ पर बताओ इसका, इन दोनों क्लासेस का विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल क्या होगा, तो यहाँ पर बच्चा आप बता दोगे कि एक्सक्लूसिव में जो विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल होगी, विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल होगी वो upper limit minus lower limit होगी, मतलब upper limit twenty, lower limit ten, तो यहाँ पर विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल आ जाएगी किसी भी क्लास की दस, दूसरे की भी निकालोगे दस, तीसरे की भी निकालोगे दस। यहाँ पर अगर हम बात करें किसमें, इंक्लूसिव में, इंक्लूसिव क्लासेस में अगर विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल आप निकालने जाओगे तो upper limit minus lower limit, upper limit कितनी है पहली क्लास की उन्नीस, लोअर लिमिट कितनी है दस, यहाँ पे विड्थ आ रही है नाइन। लेकिन बच्चा ये जो आंसर आया है नाइन, ये गलत है, ये सही नहीं है। अभी बता दूँ आपको, ये आंसर जो आया है आपका ये गलत है, ये आंसर नो गलत है। इसका आंसर नो गलत क्यों है, क्योंकि मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर कि यहाँ पर आप जब देख पा रहे हो, क्या देख पा रहे हो कि ये उन्नीस पे ख़त्म हो रही है और बीस से शुरू हो रही है, इन दोनों के बीच में एक का डिफरेंस आ रहा है। भाई ये दस से उन्नीस है, टेन टू नाइनटीन है, फिर ट्वेंटी से ट्वेंटी नाइन शुरू हो रहा है, तो उन्नीस और बीच में एक का अंतर आ रहा है, वो एक का अंतर सीधे यहाँ पर जुड़ता है। ठीक है, अगर ये शॉर्ट ट्रिक है, एक का अंतर सीधे यहाँ जोड़ दो तो दस हो जाएगी, मतलब इस क्लास की विड्थ भी दस है। लेकिन करना कैसे है ये मैं आपको बताऊंगा।
अब ये 19 और 20 के बीच में एक का डिफरेंस है। मान लो कोई एक वैल्यू हमारे पास है 19.5, 19.5 कोई एक वैल्यूज़ है। अब मेरे को ये बताओ ये 19.5 वैल्यू इसको मैं कहाँ पर काउंट करूँ? क्या मैं इस क्लास के अंदर उसको रख सकता हूँ? क्योंकि इस क्लास के अंदर तो 10 से लेके 19 तक की संख्या आएगी। अगली क्लास में जा रहा हूँ मैं 20 और 29, तो 20 से लेके 29 तक की संख्या आएगी। तो मैं 19.5 को कहाँ रखूँ? क्या मैं 19.5 को पहली क्लास में रख सकता हूँ? नहीं रख सकता, क्योंकि ये 19 पे ही खत्म हो गई, 19 पे ही क्लोज हो गई। क्या मैं 19.5 को सेकेंड क्लास में रख सकता हूँ? नहीं रख सकता, क्यों? क्योंकि सेकेंड क्लास 20 से स्टार्ट हो रही, वो 19.5 है ही नहीं वहाँ पर। इस वजह से यहाँ पर हम विड्थ को कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो हम कैसे करेंगे बच्चा, कैसे करेंगे? ये जो एक्सक्लू-, इंक्लूसिव क्लास है, इस इंक्लूसिव क्लास को मतलब क्या करेंगे, फर्स्ट वी कन्वर्ट, इस इंक्लूसिव क्लास को चेंज करना पड़ेगा। तो first we converted inclusive class to exclusive class, इसको इंक्लूसिव क्लास को एक्सक्लूसिव क्लास में बदलना पड़ेगा। तो पहले पॉइंट क्या है कि जो इंक्लूसिव क्लास है उसको हमें एक्सक्लूसिव में बदलना पड़ेगा, और उसके लिए हमें क्या लगेगा, उसके लिए लगेगा हमें करेक्शन फैक्टर। उसके लिए हमें क्या लगेगा, करेक्शन फैक्टर लगेगा, करेक्शन फैक्टर लगेगा। करेक्शन फैक्टर क्या बोलता है बच्चा, देखो मैं डायरेक्ट भी बता रहा हूँ आपको, ये विड्थ इसकी 9 नहीं है, इसकी, इसकी विड्थ भी आएगी 10। क्यों आएगी? जितना अंतर आ रहा है, जैसे पहली क्लास की अपर लिमिट और सेकंड क्लास की लोअर लिमिट के बीच में जितना भी अंतर आ रहा है, कितना अंतर आ रहा है, एक का, वो एक का अंतर सीधे यहाँ पे जोड़ दो, 10 हो जाएगा, विड्थ इसकी 10 ही आएगी। मैं आपको कैलकुलेट करके भी बता रहा हूँ। करेक्शन फैक्टर क्या होता है? करेक्शन फैक्टर ये होता है lower limit of second class and upper limit of first class divided by 2। तो यहाँ पर होगा आपका lower limit of second class minus upper limit of first class divided by 2, इससे आएगा हमारा करेक्शन फैक्टर। तो lower limit of second class हमारी 20 है, upper limit of first class 19 है, डिवाइडेड बाई 2 करेंगे तो करेक्शन फैक्टर आएगा 1 बाई टू, या हम उसको लिखते हैं 0.5। अब ये जो करेक्शन फैक्टर आया इसको हमें क्या करना है, जो लोअर लिमिट है, लोअर लिमिट में से, ठीक है, इसको क्या करना है, लोअर लिमिट में से माइनस करना है, सारी जितनी भी है 0.5 को माइनस करना है, और जो अपर लिमिट है, अपर लिमिट में से क्या करना है, इसको करेक्शन फैक्टर को प्लस करना है। तो हमारी क्लासेस एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट हो जाएगी। ये कहाँ से लिया, देखो ये लोअर लिमिट 20 है, अपर लिमिट 90 है, घटाया 1 आया, डिवाइडेड बाई 2 किया तो ये करेक्शन फैक्टर कितना आया, 0.5 आया। अब इसको चाहे आप कैसे भी लिखो, वन एंड हाफ लिखो, या फिर इसको हम पॉइंट फाइव भी लिखते हैं, ठीक। तो जो लोअर लिमिट है उसमें से पॉइंट फाइव घटाओ, अपर लिमिट में से पॉइंट फाइव जोड़ो, ठीक। अब हमारे पास देखो लोअर लिमिट क्या है, टेन है, ट्वेंटी है, थर्टी है, ठीक है। तो अपर लिमिट में से हम घटा रहे हैं, ठीक। अब हमारी क्लासेस चेंज होगी एक्सक्लूसिव में, तो क्लासेस है, तो हमारे पास जो क्लासेस थी, ठीक है, क्लासेस कैसी थी, इस प्रकार की क्लासेस थी, टेन से नाइनटीन, ट्वेंटी से ट्वेंटी नाइन और थर्टी से थर्टी नाइन, इस प्रकार की क्लासेस थी। ये इंक्लूसिव थी, ठीक। इसको हम किस में बदल रहे हैं, एक्सक्लूसिव में, एक्सक्लूसिव में, ठीक है, इंक्लूसिव टू एक्सक्लूसिव में। अब हमने क्या किया यहाँ पर, यहाँ पर पॉइंट फाइव हम माइनस करेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा, नाइनटीन पॉइंट फाइव। ये लोअर लिमिट है, लोअर लिमिट में से क्या करना है, माइनस करना है पॉइंट फाइव, और ये अपर लिमिट है, अपर लिमिट में क्या करना है, हमें प्लस करना है पॉइंट फाइव को, ठीक। तो नाइनटीन पॉइंट फाइव हो गया, माइनस करने पर प्लस करेंगे तो नाइनटीन पॉइंट फाइव हो जाएगा। उधर माइनस करेंगे ट्वेंटी में से तो नाइनटीन पॉइंट फाइव, प्लस करेंगे तो ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव, माइनस करेंगे तो ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव आ जाएगा और प्लस करेंगे तो थर्टी नाइन पॉइंट फाइव आ जाएगा। अब ये क्लासेस एक्सक्लूसिव में बदल गई, कैसे पता करेंगे, अपर लिमिट फर्स्ट क्लास की, लोअर लिमिट सेकेंड क्लास की, दोनों बराबर हो गई, मतलब ये एक्सक्लूसिव में बदल गई। अब इसकी आप विड्थ निकालोगे, विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल यहाँ पर निकालोगे तो अपर लिमिट कितना है नाइनटीन पॉइंट फाइव, लोअर लिमिट कितना है नाइन पॉइंट फाइव। अब निकालोगे तो विड्थ कितनी आएगी, दस आएगी, ठीक है। तो चाहे इंक्लूसिव हो या एक्सक्लूसिव हो, विड्थ हमेशा दस ही आना है। देखो यहाँ पर दस है, तो यहाँ पर अगर नौ आ रही है घटाने पर, कितनी नौ आ रही है, तो डिफरेंस देख लो, उन्नीस और बीस के बीच में डिफरेंस एक का है, वो एक का डिफरेंस आप जोड़ दोगे तो दस हो जाएगा। और एक्चुअल प्रोसीजर क्या होती है, एक्चुअल प्रोसीजर ये होती है कि कैसे हमें फाइंड आउट करना है विड्थ को, ठीक है, चाहे एक्सक्लूसिव क्लास हो चाहे इंक्लूसिव क्लास हो। यहाँ तक की कहानी आपको क्लियरली समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो टर्मोलॉजी है वो है मिड पॉइंट या मिड वैल्यू। मिड पॉइंट या इसी को बोलते हैं मिड वैल्यू, ठीक। इन सब की आगे हम ज़रूरत पड़ेगी बच्चा, जब भी कोई न्यूमेरिकल्स या कोई क्वेश्चंस हम देखेंगे तो वहाँ पर इन सब की ज़रूरत पड़ना है। आप चाहोगे इनका यूज़ का होगा, इन सब का यूज़ आगे होना है। और अभी भी मैं यूज़ आपको बताते चल रहा हूँ कि कैसे इनका यूज़ हो रहा है। मिड पॉइंट मिड वैल्यू क्या होता है, तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो मिडिल मोस्ट वैल्यूज़ होती है उसको मिड पॉइंट बोल, बोल सकते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं the average of lower limit and upper limit of any class. किसी भी क्लास के लोअर लिमिट और अपर लिमिट का जो एवरेज होता है उसको हम मिड पॉइंट बोल देते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाए definition, the average of The average of lower limit and upper limit of any class. किसी क्लास के लोअर लिमिट और अपर लिमिट के बीच का जो एवरेज होता है उसको हम बोल देते हैं mid point. Mid point is equal to क्या होगा, lower limit plus upper limit divided by two करेंगे तो एवरेज निकल के आ जाएगा। तो ये बनेगा फार्मूला, मिड पॉइंट का फार्मूला क्या बनेगा, lower limit plus upper limit divided by two. जितनी वैल्यूज होती है उतने से डिवाइड कर दे तो एवरेज निकल के आ जाता है। अब फिर एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे हमने बोला यहाँ पर क्लासेस, क्लासेस हमारे पास है टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी टू थर्टी और थर्टी टू फोर्टी, ठीक, ten to twenty, twenty thirty, thirty से फोर्टी, ये हमारी क्लासेस हो गई। अब देखो जब क्लास इंटरवल दिया होता है तो मिड पॉइंट को हम डिनोट किससे करते हैं, denoted by, denoted by X, इसको एक्स से डिनोट करते हैं। तो यहाँ पर मैं मिड पॉइंट लिखूँ या लिखूँ एक्स, एक ही बात है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप मिड पॉइंट निकालोगे, निकाल पाओगे सारी वैल्यूज़ का, कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे बच्चा, लोअर लिमिट अपर लिमिट, हमने लिखा दस लोअर लिमिट, बीस लिखा upper limit, divided by two करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीस बटे दो करोगे कितना आ जाएगा, पंद्रह। ये तो पहली क्लास का मिड पॉइंट, मिड वैल्यू कितनी आ गई, पंद्रह, ठीक। अब थोड़ा सा अपना दिमाग भी लगा सकते हैं, दूसरी क्लास में देखो दस का डिफरेंस है, तीसरी क्लास में भी दस का डिफरेंस है, तो सीधे इसमें दस दस जोड़ते जाओ, पंद्रह और दस जोड़ोगे पच्चीस और दस जोड़ोगे पैंतीस, और निकाल के भी देख लो, तीस और बीस पचास हो रहे, दो से भाग दोगे पच्चीस, चालीस और तीस सत्तर हो रहे, दो से भाग दोगे पैंतीस। तो इस तरीके से मिड वैल्यू हमें निकालना पड़ती है जब हमें क्लास इंटरवल्स दिया रहता है। कोई भी क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे तो इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है बच्चा। ये हो गया हमारा मिड पॉइंट या मिड वैल्यू। एक बार मैं रिकैप ले लेता हूँ पूरा, है ना, ताकि आपको आसानी से सारी चीज़ एक बार और पूरी रिवाइज हो सके, ठीक है। हमने सबसे पहले देखा यहाँ पर कि वेरिएबल्स क्या होता है, जिसको हिंदी में चर हम बोल देते हैं, ठीक है। वेरिएबल्स मतलब जो चेंज होता रहता है। तो कोई भी क्वांटिटेटिव फिनोमिना होगा किसी डाटा का या क्वांटिटेटिव मेजरमेंट होता है किसी डाटा का, उसको हम वेरिएबल्स बोल देते हैं। जैसे एज, जैसे हमने एज बोला तो हम यहाँ पर नंबर्स की बात कर रहे हैं, इनकम बोला नंबर्स की बात कर रहे हैं, वेट बोला नंबर्स की बात कर रहे हैं, हाइट बोल रहा, हाइट हमने बोला तो हम नंबर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब ये भी दो प्रकार का होता है, डिस्क्रीट वेरिएबल और कंटिन्यूअस वेरिएबल्स। डिस्क्रीट वेरिएबल्स वो वेरिएबल्स होता है जो निश्चित संख्या को दर्शाता है, सीधी सी बात, एग्जैक्ट वैल्यू को शो करता है, किसी एग्जैक्ट वैल्यू को शो करता है, नॉट फ्रैक्शनल, दशमलव वाली संख्या को ये नहीं दर्शाता है। तो जो एग्जैक्ट वैल्यू होती है, इंटीग्रल वैल्यू होती है, उसको हम बोलते हैं डिस्क्रीट वेरिएबल, ठीक। For example number of member in a family, पाँच होंगे, आठ होंगे, दस होंगे, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि एट पॉइंट फाइव मेंबर्स है, पॉसिबल ही नहीं है। Number of student in a class पचास होंगे, साठ होंगे, सत्तर होंगे, अस्सी होंगे, सिक्सटी, सेवेंटी, एटी, नाइन्टी होंगे, नॉट एटीन पॉइंट फाइव होंगे, इस तरीके से नहीं होगा।
Number of accident in a particular city two three four five accidents, तो जो सर्टेन वैल्यू निश्चित संख्या में जो चीज़ें दर्शाते हैं उसको हम रखते हैं डिस्क्रीट वेरिएबल्स के अंदर। Continuous variables all possible values within the range. Range के अंदर जितनी भी पॉसिबल वैल्यूज है, जैसे मान लो मैंने लिखा 10 से 20, 10 से 20 के अंदर जितनी भी पॉसिबल वैल्यूज है, 10, 10.1, 10.2, 2.3, 10.1, 10.2, 10.3, सारी इस वैल्यूज जो है वो आ जाएगी इसके अंदर, ठीक है। अब इसमें 11 भी आएगा, 12 भी आएगा, 13 भी आएगा, 14 भी आएगा, मतलब इंट्रीगल सर्टेन वैल्यू भी है, निश्चित वैल्यू भी है, फ्रैक्शनल मतलब दशमलव वाली वैल्यूज भी इसके अंदर है। जितनी भी तरीके की संख्याएं होती है सारी इसके अंदर आ जाएगी। जैसे वेट मैंने बोला 50 के जी भी होता है, 50.5 के जी भी होता है, मतलब फ्रैक्शनल भी होता है, सर्टेन भी होता है। हाइट 5 फीट भी होती है, 5.10 इंचेस भी या 5.10 फीट भी होती है। तो दशमलव में भी दर्शा सकते हैं और निश्चित संख्या में भी दर्शा सकते हैं। वो सारी वैल्यूज़ किस में आएगी, कंटिन्यूस वेरिएबल्स के अंदर आती हैं। क्लास लिमिट की बात की हमने, कोई भी क्लास हो उसमें दो लिमिट होती है, एक लोअर लिमिट एक अपर लिमिट। अगर इस तरीके से देखोगे left hand side lower limit होती है, right hand side upper limit होती है। इस तरीके से देखोगे तो ये मेरा लेफ्ट हैंड साइड है, तो लेफ्ट हैंड साइड वाली लोअर लिमिट है, राइट हैंड साइड वाली अपर लिमिट है, ठीक। विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल कैसे निकालना है, तो अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को हमें माइनस करना है, घटाना है, इसका डिफरेंस निकालना है। तो हमें पता है कि लेफ्ट हैंड साइड वाली लोअर लिमिट है, राइट हैंड साइड वाली अपर लिमिट है, तो अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को हम माइनस करेंगे तो हमारी विड्थ ऑफ क्लास इंटरवल निकल के आ जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर ये जो क्लास इंटरवल क्लासेस ही दो प्रकार की होती है, exclusive type, inclusive type. Exclusive मैंने बोला कि अपर लिमिट फर्स्ट क्लास की, लोअर लिमिट सेकंड क्लास की, दोनों अगर सेम है तो एक्सक्लूसिव है, और अगर ये दोनों सेम नहीं है तो इसको हम बोला हमने इंक्लूसिव हुआ। यहाँ पर विड्थ निकालोगे तो एग्जैक्ट 10 सही आ रहा है, लेकिन यहाँ पर विड्थ निकालोगे तो 9 आ रहा है, लेकिन ये 9 गलत है आंसर। क्यों गलत है? क्योंकि इन दोनों के बीच में डिफरेंस आ रहा है, एक का डिफरेंस आ रहा है, तो वो डिफरेंस कहाँ पर आप रखोगे, ऊपर वाली क्लास में, नीचे वाली क्लास में कहाँ पर रखोगे? अब मैंने बोला 19.5 अगर कोई वैल्यूज़ है उसको कहाँ रखोगे, नहीं रख पाओगे। तो इस प्रकार की जो क्लासेस है उसको पहले हमें एक्सक्लूसिव में बदलना पड़ता है, बदलने के लिए हमें करेक्शन फैक्टर लगाना पड़ता है, और जो करेक्शन फैक्टर आता है उसको लोअर लिमिट में से घटा दो और अपर लिमिट में जोड़ दो। तो जोड़ने के बाद हमें ये जो इंक्लूसिव क्लास है वो एक्सक्लूसिव में बदल जाएगी। क्यों बदल जाएगी? क्योंकि यहाँ पर अपर लिमिट और लोअर लिमिट दोनों बराबर हो गई। अब आप यहाँ पर विड्थ निकालोगे तो 10 आएगी, मतलब एग्जैक्ट इसकी भी विड्थ कितनी है, 10 ही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अंतर आ रहा है एक का, वो एक का अंतर जो है वो जुड़ जाता है, ठीक है। फिर हमने डिस्कस किया मिड पॉइंट, तो लोअर लिमिट और अपर लिमिट को जोड़कर 2 से भाग दे देंगे, मतलब लोअर लिमिट और अपर लिमिट का जब हम एवरेज निकाल लेंगे तो हमारा मिड पॉइंट, मिड वैल्यू निकल के आ जाती है। इस तरीके से हम निकालेंगे। इन सारी चीज़ों का हमें आगे यूज़ होना है। जब भी हम आगे सेंट्रल टेंडेंसी पढ़ेंगे, डिस्पर्शन पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ें फिर से हमारे पास आएगी, और जब ये फिर से आएगी तो हमें आपको समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद से ही आगे की चीज़ें समझ पाओगे कि हाँ मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं, मिड पॉइंट होता क्या है, विड्थ ऑफ क्या क्लास इंटरवल क्या होता है, लोअर लिमिट क्या है, अपर लिमिट क्या है, कैसे कैलकुलेट करना है, एक्सक्लूसिव क्लास है तो कैसे कैलकुलेट करना है, इंक्लूसिव है तो कैसे कैलकुलेट करना है, ये सारा आपको पता रहेगा। इस वजह से मैं पहले आपको टर्मोलॉजी करवा रहा हूँ। एक लेक्चर और टर्मोलॉजी का होगा, उसके बाद हम जो है एज पर दी सिलेबस आपका पूरा जो है शुरू कर देंगे। तो ठीक है बच्चा, आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।